C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की पाठ्यपुस्तक दूर्वा, भाग एक।
नवा पाठ, कक्षा, पृष्ठ संख्या सैतालीस से इक्यावन तक। अब प्रस्तुत है पाठ कक्षा। क, क्ष पर आ की मात्राक्षा, कक्षा कक्षा। छ पर अ की मात्रा छा, त्र छात्र छात्र। व पर छोटी ई की मात्रा वि, ज्ञ पर आ की मात्रा ज्ञा, न, विज्ञान विज्ञान। श्र, म पर छोटी ई की मात्रा मि, क, श्र, मि, क, श्रमिक। दो, अब इन वर्णों और शब्दों को पहचानिए और बोलिए। श्र,
श्र,
क्ष,
क्ष,
ज्ञ,
ज्ञ,
त्र,
त्र,
स,
स,
छ।
छ।
छात्र,
छात्र,
आश्रम,
आश्रम,
यज्ञ,
यज्ञ,
कक्षा।
कक्षा
तीन। अब इन शब्दों को सुनिए और बोलिए। कक्षा,
कक्षा,
शिक्षा,
शिक्षा,
आज्ञा, ज्ञान, पत्र, मित्र,
आज्ञा, ज्ञान, पत्र, मित्र,
छात्र,
छात्र,
पात्र,
पात्र,
क्षत्रिय,
क्षत्रिय, श्रमिक,
श्रमिक, नक्षत्र, त्रिकोण,
नक्षत्र, त्रिकोण, श्रीमती, श्रीमान, विश्राम,
श्रीमती, श्रीमान, विश्राम, विज्ञान,
विज्ञान,
चित्र,
चित्र,
श्रावण,
श्रावण, क्षण, क्षमा,
क्षण, क्षमा, विज्ञापन।
विज्ञापन।
चार। अब इन वर्णों को लिखने का अभ्यास कीजिए। क्ष, त्र, ज्ञ, श्र।
क्ष, त्र, ज्ञ, श्र।
मौखिक पाठ। एक। अब मैं कुछ वाक्य बोलूँगा और आप इन्हें सुनेंगे। सुबह के छह बजे हैं। सूरज पूरब में निकल रहा है।
मेधा पुस्तक पढ़ रही है। उसकी छोटी बहन सितार बजा रही है। पिताजी बाग में टहल रहे हैं। चाचा जी फूलों को पानी दे रहे हैं। इस समय तुम क्या कर रहे हो? मैं इस समय पत्र लिख रहा हूँ। दो। अब मैं कुछ वाक्य बोलूँगा और आप इन्हें दोहराएँगे। लड़के मैदान में कबड्डी खेल रहे हैं।
लड़के मैदान में कबड्डी खेल रहे हैं।
छोटी बच्ची सो रही है।
छोटी बच्ची सो रही है।
पिताजी नहा रहे हैं।
पिताजी नहा रहे हैं।
शैली, तुम क्या कर रही हो?
शैली, तुम क्या कर रही हो?
मैं कहानी पढ़ रही हूँ।
मैं कहानी पढ़ रही हूँ।
लड़के संगीत सीख रहे हैं।
लड़के संगीत सीख रहे हैं।
अभिषेक ढोलक बजा रहा है।
अभिषेक ढोलक बजा रहा है।
माँ अखबार पढ़ रही हैं।
माँ अखबार पढ़ रही हैं।
तीन। मैं पहले वाक्य बोलूँगा और आप उसे दोहराएँगे। फिर मैं कुछ शब्द बोलूँगा और आप उनकी मदद से वाक्य को पूरा करेंगे। ललित खेल रहा है।
ललित खेल रहा है।
लता खेल रही है।
लता खेल रही है।
अब वाक्य इस तरह से हैं। पहला, सतीश किताब पढ़ रहा है।
सतीश किताब पढ़ रहा है।
दूसरा वाक्य आप बनाएँ, शीला।
शीला किताब पढ़ रही है।
तीसरा वाक्य, हम।
हम किताब पढ़ रहे हैं।
चौथा वाक्य, लड़के।
लड़के किताब पढ़ रहे हैं।
पांचवा वाक्य, चाचा जी।
चाचा जी किताब पढ़ रहे हैं।
और छठा वाक्य, तुम।
तुम किताब पढ़ रहे हो।
चार। अब मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूँगा और आप उन प्रश्नों का उत्तर जी हाँ और जी नहीं लगाकर देंगे।
जैसे, क्या तुम खेल रहे हो?
जी हाँ, मैं खेल रहा हूँ। जी नहीं, मैं नहीं खेल रहा हूँ।
अब मैं आपसे कुछ प्रश्न करता हूँ। आप प्रश्नों का उत्तर जी हाँ और जी नहीं लगाकर देंगे। क्या तुम पत्र लिख रहे हो?
जी हाँ, मैं पत्र लिख रहा हूँ। जी नहीं, मैं पत्र नहीं लिख रहा हूँ।
क्या पिताजी टहल रहे हैं?
जी हाँ, पिताजी टहल रहे हैं। जी नहीं, पिताजी नहीं टहल रहे हैं।
क्या रमेश फुटबॉल खेल रहा है?
जी हाँ, रमेश फुटबॉल खेल रहा है। जी नहीं, रमेश फुटबॉल नहीं खेल रहा है।
क्या लड़कियाँ संगीत सीख रही हैं?
जी हाँ, लड़कियाँ संगीत सीख रही हैं। जी नहीं, लड़कियाँ संगीत नहीं सीख रही हैं।
क्या बच्चा रो रहा है?
जी हाँ, बच्चा रो रहा है। जी नहीं, बच्चा नहीं रो रहा है।
पाँच। अब आपको कुछ प्रश्नों के उत्तर देने हैं, जैसे, तुम्हारा भाई इस समय क्या कर रहा है? इसका उत्तर है, पढ़ रहा है। तो इसका उत्तर हुआ, मेरा भाई इस समय पढ़ रहा है। अब मैं आपसे इसी तरह और प्रश्न करता हूँ और उनके उत्तर भी बताऊँगा। आपको उनके उत्तर से मुझे वाक्य बनाकर दिखाना है। पहला, तुम क्या कर रहे हो? उत्तर है, चाय पी।
मैं चाय पी रहा हूँ।
दूसरा, आप कहाँ जा रहे हैं? उत्तर, बाज़ार।
मैं बाज़ार जा रहा हूँ।
तीसरा, छोटा लड़का क्या कर रहा है? उत्तर, खेल।
छोटा लड़का खेल रहा है।
चौथा, तुम क्या पढ़ रही हो? उत्तर, कहानी।
मैं कहानी पढ़ रही हूँ।
पांचवा, आप क्या लिख रहे हैं? उत्तर, पत्र।
मैं पत्र लिख रहा हूँ।
छठा, मीना क्या कर रही है? उत्तर, टाइप।
मीना टाइप कर रही है।
सातवां, लड़कियाँ क्या कर रही हैं? उत्तर, गाना।
लड़कियाँ गाना गा रही हैं।
योग्यता विस्तार।
एक, चाचा जी का Phone आया है। उन्हें बताना है कि घर में सब लोग क्या-क्या कर रहे हैं। अध्यापक इस स्थिति पर विद्यार्थियों से कुछ वाक्य बनवाएँ।
दूर्वा भाग एक। अभी आप सुन रहे थे कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कलाकार प्रवीण शर्मा, तिलक राज, राजेश आहूजा और सत्यश्रवा शर्मा। ध्वन्यांकन बटी लैंगलिंगडो तथा निर्माण, निर्देशन व ध्वनि संपादन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T.